तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल gott technical. दोस्तों सिखाना मेरा काम, सीखना आपका। सीधे टॉपिक पर आ जाते हैं। YouTube से अर्निंग होती है ये बहुत लोगों को पता है, YouTube से पैसा कमाया जाता है ये बहुत लोगों को पता है, मतलब दोनों एक ही हो गया। तो जैसा कि अर्निंग YouTube से होती है दोस्तों, आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हो कि उसको पैसा आता है तो आपके account में आता है, लेकिन account में कैसे आता है ये बहुत सारे लोग नहीं जानते। तो आज की इस वीडियो में यही टॉपिक पर बात होने वाली है। और जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों, मैं चाहता हूँ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें, क्योंकि दोस्तों ऐसी टेक्नोलॉजी वाली चीज़ें मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर अगर देखने वाली बात है कि आपका मोनेटाइजेशन ऑन होना चाहिए अगर आप अर्निंग कर रहे हो तो, या फिर अगर आपकी अर्निंग होनी चाहिए अगर आपको ऐसा लगता है तो यहाँ पर मोनेटाइजेशन आपका ऑन होना चाहिए। अब मोनेटाइजेशन ऑन होने के क्या-क्या क्राइटेरियाज हैं, मैं ज़्यादा लंबी बात मैं नहीं कहूँगा, थोड़ा सा ही मैं समझा देता हूँ। मोनेटाइजेशन ऑन होने के लिए आपके चैनल पर आपके चैनल पर मात्र 1000 सब्सक्राइबर चाहिए और 4000 घंटे का वॉच टाइम चाहिए, वो भी एक साल के अंदर। अब अगर एक साल के अंदर आपका ये कंप्लीट हो जाते हैं, यानी कि हो तो दो ही एक आध महीने में हो जाते हैं अगर आपके टॉपिक्स अच्छे जा रहे हैं, आपका कंटेंट अच्छा जा रहा है तो ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर भैया ऐसा है कि अगर आपका ये क्राइटेरिया पूरा हो जाता है तो आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो जाता है। लेकिन यहाँ देखने वाली बात यह है कि मोनेटाइजेशन ऑन होने के बाद आपकी अर्निंग तो स्टार्ट हो जाती है, तो अर्निंग जाती कहाँ है ये भी एक सवाल है। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क आ जाता है। तो भैया अर्निंग जो होती है आपकी YouTube की, वो टोटल जाती है आपके गूगल एडसेंस के account में, जहाँ मोनेटाइजेशन होता है वो। अब गूगल एडसेंस पे आपका बैंक डिटेल होती है, अब उस बैंक में आपका पैसा भेजता है गूगल एडवर्ड। तो समझ में आ गया, YouTube जितना भी पैसा देता है आपको वो सीधा आपके गूगल एडसेंस में जाता है और एडसेंस आपको account में दे देता है। तो ये सीधा सा फंडा है इसका। लेकिन इसके भी कुछ क्राइटेरियाज यहाँ पर नज़र आते हैं। अब वो क्राइटेरियाज क्या हैं, तो भैया वो है कि आपके चैनल पर जिस वक्त दस डॉलर हो जाएंगे, जितनी भी आज आप जैसे मान लो आज आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो गया, अब आपने कल से वीडियोस बनाना चालू कर दिया और आपके तो बड़े जोश में बनाओगे क्योंकि मोनेटाइजेशन ऑन हो गया, ऐड आ रहे हैं आपके, मज़ा आ रहा है आपको। तो भैया मोनेटाइजेशन ऑन होने के बाद कुछ पैसा भी आपको मिलेगा, कुछ रेवेन्यू भी जनरेट होगा। तो वो रेवेन्यू क्या है कि आपके दस डॉलर जैसे ही हो जाएंगे, मेल एक आता है आपके YouTube से कि भैया अपने चैनल को वेरीफाइड कर लो और वेरीफाइड के साथ अपने चैनल का जो आपके account है वो डिटेल यहाँ पर भर लो।
तो उसके लिए एक पिन देता है सबसे पहले गूगल। तो वो पिन सबसे पहले कैसे आता है, तो जब आपके पास मेल आ जाता है तो मेल आपको वेरीफाई करना पड़ता है। जब आप उसको वेरीफाई कर लेते हो तो उसमें आपको कुछ नहीं देना। वेरीफाई में यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप ड्राइविंग लाइसेंस उसमें लगा सकते हो। और उसके बाद आपका नेशनल आइडेंटिफिकेशन है, नेशनल यानी कि आपका कोई पहचान है जी, आप यहाँ पर दिल्ली में हो या बिहार में या इंडियन हो, तो वो आपको देना पड़ेगा। जैसा कि मेरा वोटर आईडी कार्ड है, तो आधार कार्ड है, बिजली का बिल है, ये सब चीज़ें आपको उसमें देनी है। देने के बाद उसको सबमिट कर देना है। फॉर्म ऑटोमेटिकली खुल जाएगा आपके मेल पे ही वो। तो ऑटोमेटिकली जब खुल जाएगा तो खुलने के बाद वो सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के पाँच दिन के बाद वो आ जाता है आपके पास घर पे पिन। पिन जब घर पे आ जाता है आपका, उसके बाद आपके चैनल पर हंड्रेड डॉलर्स जैसे ही कंप्लीट होने वाले होते हैं तब तक एक मेल आ जाता है आपके पास कि भाई अपना अकाउंट ऐड कर लो। अब उसमें अकाउंट भी ऐड ऐसी होता है जैसे आपने अपना ये वेरीफाइड किया था, जैसे वेरीफाइड किया था उसी में डिटेल्स भरनी थी। अब वैसे ही आपको अपने बैंक का number, account number, IFSC code या उसके अलावा जितने भी इसके ब्रांच नेम, ये सारी चीज़ आपको उसमें ऐड कर लेनी है और सौ डॉलर होते ही आपके अकाउंट में अर्निंग शुरू। अब 20 से 30 तारीख के बीच में अर्निंग होती है और जितनी भी अर्निंग होती है वो 20 से 30 के अंदर आपके अकाउंट में पहुंच जाती है। तो यही फंडा है अकाउंट में पैसे लेने का दोस्तों, आपको कुछ यहाँ पे करना नहीं है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाता है, तो बड़ा मज़ा भी आता है। अच्छा दोस्तों, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा देना, जैसे कि मैंने पहले बताया। और दोस्तों अगर आपकी कोई Quaries रह गई है तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लो, क्योंकि मैं हर कमेंट का जवाब देने की कोशिश करता ही हूँ। तो चलते हैं आज के लिए, बाय।